तो लास्ट क्लास में मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे, है ना। तो सबसे पहले तो उन क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं बच्चों, उसके बाद फिर हम लोग आज पढ़ेंगे Circular Motion. और जो लोग क्वेश्चन करके ही नहीं आए हैं वो कुछ नहीं, बस आंखें गोल गोल करके देखते रहें कि क्या चल रहा है ये सब, और कोई ऑप्शन तो है नहीं उनके पास, है ना भाई। तो कुछ क्वेश्चन दिए थे मैंने, क्वेश्चन 1, क्वेश्चन 2, क्वेश्चन 2। अरे ये क्या हुआ? अरे ये तो लास्ट क्लास का ही है यार। होमवर्क तो इसके बाद दिया था क्या? अच्छा, कोई होमवर्क दिया ही नहीं था, तो फिर तो मौज ही मौज है भाई बच्चों की तो। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। आहा, क्या बात है, कोई होमवर्क नहीं था, जीवन में मज़ा ही मज़ा आ गया सर। ऐसा ही होना चाहिए ना, होमवर्क नहीं होना चाहिए, ये होमवर्क बहुत ख़राब चीज़ होती है। चलो बच्चों शुरू करें Circular Motion. ठीक, तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कर्वीलिनियर Motion. और कर्वीलिनियर Motion में जो हमारे सिलेबस में इम्पॉर्टेंट है वो है बच्चों Circular Motion. ठीक, तो Circular Motion पे मैं आऊँगा, पहले बेसिक डेफिनेशंस जरा समझ लेते हैं क्या होती हैं बेसिक डेफिनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज़ है, सबसे पहली definition, angular displacement of a particle about a point. About भी लिखते हैं कई बार और विद रिस्पेक्ट टू भी लिखते हैं।
देखो ऐसा है बच्चों, जैसे ही मुझे थोड़ा सा भी फ्री टाइम मिलेगा ना, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट में मैं खा गया थोड़ा सा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, जैसे ही मुझे कुछ फ्री टाइम मिलेगा, जैसे मेंस के समय तो नहीं मिल पाएगा, 23 जनवरी के बाद भी नहीं मिल पाएगा, देखता हूँ जैसे फ्री टाइम मिलेगा ना वैसे ही मैं आप लोगों का सिलेबस पकड़ के घसीट दूंगा, ये मेरे सोच है, ठीक है, जो कि मुझे मिलेगा मार्च में मिलेगा। चलिए खैर, डेफिनेशन देखना जरा, बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, डेफिनेशन की हवा ही नहीं होती हम लोगों को। It is the angle rotated by the position vector, by the position vector, by the position vector of a particle with respect to the point, with respect to the point about which angular displacement has to be calculated, has to be calculated। ठीक, मतलब सर, मतलब जरा ध्यान से सुनना भाई, मतलब क्या है? मतलब ये है बच्चों कि जैसे मान लीजिए कि एक पार्टिकल है और वो पार्टिकल जो है वो कुछ इस तरीके के पाथ में घूम रहा है बच्चों, ऐसे जा रहा है, ठीक, इस तरीके से घूम रहा है। तो इस पॉइंट के रिलेटिव मुझे बोला गया है पॉइंट ओ के रिलेटिव इसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। तो मान लीजिए ये पॉइंट ए से शुरू करता है, तो जैसे जैसे बच्चों इसका पोजीशन वेक्टर घूम रहा है वैसे वैसे हम बोलेंगे इसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट चेंज हो रहा है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कोई भी रेफरेंस लाइन ले लेते हैं, रेफरेंस लाइन मतलब रेफरेंस एक्सिस, फॉर एग्जांपल मैंने इसको एक्स और वाई एक्सिस ले लिया और मैंने कहा कि ये थीटा 1 है, ठीक। तो ये वाला एंगल डेल्टा थीटा, ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कहलाएगा बच्चों।
क्लियर? ये क्या कहलाएगा? Angular displacement. Sir ये जरूरी है कि ये किसी एक प्लेन पर हो? कोई जरूरी नहीं है बच्चों, कोई जरूरी नहीं है। ऐसा हो सकता है कि ये इस तरीके से घूमते हुए ऐसे चलने लगे, फिर यूं, फिर यूं, फिर यूं, ऐसा हो सकता है। तो एक प्लेन पर हो जरूरी नहीं है, ठीक। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि Circular Motion जो टॉपिक हमारे सिलेबस में है उसमें एक प्लेन पर ही Motion होता है, हमारे सिलेबस में सिंपल सा है। अब ध्यान से सुनना जरा, in case of circular motion जो हमारे सिलेबस पे है ना बच्चों, in case of circular motion origin is taken as centre of circle. In general यही काम किया जाता है, सेंटर ऑफ सर्कल को ओरिजिन ले सकते हैं। सर इसका मतलब किसी और पॉइंट को भी ओरिजिन ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन सेंटर ऑफ सर्कल को ही हम ओरिजिन लेते हैं। और अब जब भी बात की जाती है कि angle travelled by the particle बिना कुछ बताए in case of circular motion, तो हम मानते हैं सेंटर के अबाउट। ठीक, पहला पॉइंट मतलब इससे रिलेटेड। दूसरा पॉइंट है इससे रिलेटेड जो कि बहुत जरूरी है, वो है smaller angles are vector but larger angles are scalar. मतलब सर, मतलब ये कि अगर आपने बड़े एंगल लिए तो वो वेक्टर के टर्म में नहीं आएंगे। बहुत सिंपल सी बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना सभी लोग। जैसे मान लीजिए मैंने, अच्छा आपको एक बात पता है, वेक्टर की जो डेफिनेशन है ना, जब आगे चल करके आप पढ़ेंगे तो वो आती है ds equals to d theta cross r से। ये एक्चुअल में डेफिनेशन है जो आपके सिलेबस में डेफिनेशन की तरह पढ़ाई नहीं जाती है, जो आपके सिलेबस में पढ़ाई नहीं जाती है। अब दिक्कत क्या है बच्चों, जैसे ही आपने केवल यही डेफिनेशन एग्जिस्ट करती है, S बराबर थीटा क्रॉस r exist नहीं करती है, इसलिए d theta vector quantity होता है, थीटा वेक्टर क्वांटिटी नहीं होता, ठीक है ना। ये रीजन होता है। Circular Motion में ये वाली वैलिड हो जाती है, लेकिन हमेशा नहीं होती। मतलब कोई पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में जा रहा हो और ये डिस्टेंस s हो, तो हम ये नहीं लगा पाएंगे। हाँ, लेकिन इस ds के लिए क्या ये लगा पाएंगे? आंसर है यस, इस ds के लिए ये लगा पाएंगे क्योंकि d theta is a vector quantity. ठीक, पहली चीज। दूसरी चीज, हाँ, किसी ने पूछा वाई क्यों है, इसलिए क्योंकि जब हमने इसको डिफाइन किया है तो हमने ये पाया कि ये डिफाइंड इस तरीके से, मतलब इसको डायरेक्शन असाइन किया ही तब जा सकता है जब ये बहुत स्मॉल हो, अदरवाइज नहीं किया जा सकता। क्लियर? एक और बात, अगर आप रूल देखोगे वेक्टर को ये रूल फॉलो करना चाहिए, थीटा 1 प्लस थीटा 2 बराबर थीटा 2 प्लस थीटा 1 करना चाहिए नहीं, but larger angles are not, not लिख लो, स्केलर मत लिखो। थीटा 1 प्लस थीटा 2 बराबर थीटा 2 प्लस थीटा 1 होना चाहिए, लेकिन अगर आप देखेंगे तो बड़े एंगल ऐसा नहीं करते हैं, बड़े एंगल थीटा 1 प्लस थीटा 2 बराबर थीटा 2 प्लस थीटा 1 को फॉलो नहीं करते। तो यहां से ये बात खत्म हो गई है। क्लियर बच्चों? ठीक है। तो फिलहाल तो आपके सिलेबस में तो ये सिर्फ इंफॉर्मेशन है, आपके सिलेबस में ये सिर्फ इंफॉर्मेशन है, लेकिन फिर भी मेरा मानना है जान लीजिए क्या बुराई है। नाउ अगर सर आप डी थीटा गुरुजी वेक्टर बोल रहे हो तो डी थीटा का डायरेक्शन भी आप डिफाइन करिए, आपने डायरेक्शन तो डिफाइन किया ही नहीं है। मैं कहा बिल्कुल डिफाइन करेंगे। डायरेक्शन ऑफ डी थीटा लिखिए सब लोग, direction of d theta, direction of d theta is perpendicular to the plane on which particle is traveling। ठीक, मतलब plane made by ds and r, ठीक है, इन दो वेक्टर। ठीक जी, इतनी बात समझ में आ गई। इसके परपेंडिकुलर होता है and given by right hand thumb rule, right hand thumb rule, thumb rule. ठीक, मतलब गुरुजी, मतलब देखो ध्यान से सुनना जरा। सबसे पहली चीज, मान लीजिए हमारे सिलेबस में तो सर्कल ही है ना केवल, ठीक है, मान लीजिए कि ये x है, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन मेरे से पूछा गया है कि sir d theta vector quantity है तो क्या डेल्टा थीटा वेक्टर क्वांटिटी है? आंसर है डेल्टा थीटा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। Delta theta is not a vector quantity. ठीक बच्चों, चलिए हम आगे बढ़ें, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। जरा ध्यान दीजिए, क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि अगर हम डेल्टा थीटा को वेक्टर बनाने की कोशिश करते हैं बेटा तो उसका डायरेक्शन डिफाइन नहीं कर पाते हैं। मतलब ds जो है ना, जैसे हम कहते हैं आर्क अपॉन रेडियस। अब होता क्या है, ये आर्क जो है ना वेक्टर कब हो सकता है बताओ? एक आर्क वेक्टर कब हो सकता है? क्या ये आर्क ऐसे घूमती हुई आर्क ये वेक्टर हो सकती है क्या? ऐसे घूमती हुई आर्क, इधर बनाता हूं, ऐसे घूमती हुई आर्क वेक्टर हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। तो ये वेक्टर कब हो सकती है? जब बहुत स्मॉल हो तब ये स्ट्रेट वेक्टर ds बोली जा सकती है, अदरवाइज आर्क को हम वेक्टर बोल ही नहीं सकते। इस कारण से छोटे एंगल जो है ना, जो है वो क्या होते हैं बच्चों? तो बच्चों ध्यान देना जरा, मान लीजिए कोई पार्टिकल इस प्लेन पर घूम रहा है इस तरीके से, तो डी थीटा का डायरेक्शन देखिएगा जरा सभी लोग, कैसे घूम रहा है? ऐसे घूम रहा है, ठीक है। ये एंगल है डी थीटा, बड़ा अजीब सा डायरेक्शन है, आपको फील नहीं आएगी तो फील को किनारे रख दीजिए, फील से मतलब नहीं है, डेफिनेशन से मतलब है। ये जो डी थीटा दिख रहा है ना, इसका डायरेक्शन पता है कैसे है? बताता हूँ। पार्टिकल किस प्लेन पर घूम रहा है तो ये है ds particle का, ये ds और ये आर। क्या प्लेन डिसाइड हो गया? हो गया। अब एक काम करिए, जिस डायरेक्शन में पार्टिकल घूम रहा है उस डायरेक्शन में अपने दाहिने हाथ की उंगलियों को घुमाइए। सभी लोग घुमाइए, सभी लोग। किधर की ओर आया जल्दी बताइए, बाहर की ओर आ रहा है कि नहीं आ रहा बच्चों? अच्छा बाहर की ओर आ रहा है, इसका मतलब ये लीजिए, ये है डॉट, डी थीटा का डायरेक्शन। डॉट का मतलब जानते हैं बाहर की ओर आना, और क्रॉस का मतलब अंदर की ओर जाना। क्यों? क्योंकि एक जो एरो होता है उसमें बाहर ये डॉट होता है और पीछे ऐसे ऐसे नहीं बना रहता है तो उसका क्रॉस दिखता है। तो अगर क्रॉस बना है तो एरो अंदर जा रहा है, डॉट बना है तो एरो हमारी ओर आ रहा है। तो मैंने यहाँ डॉट बनाया है, इसका मतलब इस वेक्टर का डायरेक्शन इस पेज के परपेंडिकुलर है कि कैसे कैसे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तुमसे बोलूँ कि पार्टिकल अगर ऐसे घूम रहा है गुरुदेव ऐसे, तो बताइए किसी इंस्टेंट पर यहां से यहां तक जाने में डी थीटा का डायरेक्शन क्या होगा? मैंने कहा यूं घूम रहा है कि हाँ ये घूम रहा है, कि अपने दाहिने हाथ राइट हैंड को फिंगर्स को यूं कर्ल करिए, किधर आया डायरेक्शन, अंदर की ओर आया कि नहीं आया? तो अंदर की ओर क्रॉस बना दिया, तीर अंदर की ओर जा रहा है। क्या बच्चों समझ में आई बात कुछ की नहीं आई? ठीक है, तो ये है डी थीटा का डायरेक्शन। ठीक, चलिए आगे बढ़ें, एंगुलर वेलोसिटी पढ़ते हैं। क्या होती है एंगुलर वेलोसिटी? तो angular velocity is not a velocity. Angular velocity velocity नहीं है, पहले तो ये जान लीजिए। कई लोग कहते हैं अच्छा ये एक नए तरीके की वेलोसिटी है, बिल्कुल नहीं है, इसकी डेफिनेशन अलग है। It is the rate of change of angle with respect to time, rate of change of angle with respect to time, ठीक, क्लियर? या एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है ना। ये बताइए रेट ऑफ चेंज दो तरीके के होते हैं बच्चों, पता है आपको? रेट ऑफ चेंज जब मैंने कैलकुलस पढ़ाया था तभी ये बात पढ़ाई थी कि रेट ऑफ चेंज बच्चों दो तरीके के होते हैं। एक रेट ऑफ चेंज होता है इंस्टेंटेनियस और एक होता है average. Instantaneous rate of change बोलिए बोलिए बोलिए, d theta by d t बताइए, डी थीटा वेक्टर है कि यहाँ है तो ओमेगा भी वेक्टर है, डी थीटा वेक्टर है कि यहाँ है तो ओमेगा भी वेक्टर है। फिलहाल मैं यहाँ वापस आता हूँ, इंस्टेंटेनियस और एवरेज, एवरेज की value delta theta by delta t। चलिए बताइए बच्चों, आपसे पूछते हैं, देखते हैं आप में से कितने लोगों को ये बात समझ में आई है। बताइए कि एवरेज एंगुलर वेलोसिटी क्या वेक्टर क्वांटिटी होगी? एवरेज एंगुलर वेलोसिटी क्या वेक्टर क्वांटिटी होगी? शाबाश बच्चों, एवरेज एंगुलर वेलोसिटी बहुत बढ़िया बात बताई है। नो वेक्टर क्वांटिटी नहीं होगी तो मैं वेक्टर का सिंबल नहीं बना रहा हूं। क्या आप ओमेगा का डायरेक्शन बता सकते हैं बच्चों? हाँ बिल्कुल आ रहा हो, तुम ये लेक्चर वॉच कर सकते हो, वर्क पावर एनर्जी यहाँ पर सीख सकते हो। इसके बाद अगला चैप्टर वर्क पावर एनर्जी ही चालू होने वाला है। चलिए बताइए बच्चों, अगर कोई पार्टिकल सर्कल में यूं घूम रहा है, देखते कितने लोग बता पाते हैं, इस तरफ से ऐसे घूम रहा है, तो बताइए ओमेगा का डायरेक्शन किधर होगा? जल्दी से बताइए, ऐसे घूम रहा है, किधर की ओर होगा, बाहर के अंदर? अपनी दाहिने हाथ की उंगलियों को घुमाइए, खटाक बाहर की ओर, तो ये ओमेगा का डायरेक्शन डॉट वेक्टर से आ गया। ठीक है बच्चों, सर्कुलर के लिए 6 लेक्चर लगेंगे बेटा, मोस्ट प्रोबेबली मैक्सिमम। ठीक, क्लियर? अच्छा चलिए एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। इंटरेस्टिंग बात यह है कि Circular Motion एक ऐसी चीज है जिसमें डी थीटा, ओमेगा और ओमेगा का रेट ऑफ चेंज भी हमेशा सेम लाइन के अलोंग होते हैं। कि मतलब आप क्या कहना चाह रहे हैं सर? बताता हूं क्या कहना चाह रहा हूं। पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, चलिए देखते कितने लोग आंसर दे पाते हैं। ये एक सर्कल है बच्चों, ठीक, ये एक सर्कल है। इस सर्कल पर एक पार्टिकल घूम रहा है, ढैं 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 ऐसे घूम रहा है। सॉलिड लाइन का मतलब, solid line, dotted line solid line है ना, ये वाली लाइन सॉलिड है, इसका मतलब ये बाहर की ओर है प्लेन के, और डॉटेड का मतलब ये प्लेन के अंदर वाला हिस्सा है। अब समझ लीजिए पार्टिकल यूं घूम रहा है। चलिए बताइए ओमेगा का डायरेक्शन किधर होगा, फटाफट जल्दी से, लेफ्ट या राइट? तो देखिए जरा, ऐसे सर्कल में घूम रहा है, ठीक, सर्कल में जो सॉलिड वाला हिस्सा है वो बाहर है, यानी कि बाहर वाले हिस्से पे पार्टिकल यूं आया और बोर्ड के अंदर गया ऐसे, तो उंगली को घुमाया, किधर की ओर आया, लेफ्ट की ओर। तो ये है डायरेक्शन, लेफ्ट की ओर, ये है ओमेगा का डायरेक्शन। सीख गए हो तुम लोग, शाबाश बच्चों, बहुत बढ़िया। अगली क्वांटिटी पढ़ने जा रहे हैं, एंगुलर एक्सीलरेशन। एंगुलर एक्सीलरेशन, ठीक, जरा समझते हैं एंगुलर एक्सीलरेशन को, क्या होता है ये। It is rate of change, rate of change of angular velocity, angular velocity is called angular acceleration. एक चीज का बच्चों ध्यान रखिएगा, एंगुलर एक्सीलरेशन एक्सीलरेशन नहीं है। पहले तो वो समझो क्यों नहीं है, क्योंकि दोनों की डेफिनेशन अलग है गुरुजी, और किसी भी चीज का रेट ऑफ चेंज दो होते हैं, एक इंस्टेंटेनियस जब भी रेट ऑफ चेंज की बात की जाती है, और एक एवरेज, ठीक है। इंस्टेंटेनियस इसको डिनोट करते हैं बच्चों अल्फा से, अल्फा बराबर d omega by d t। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं ये कितने लोग बता पाते हैं। बताइए एवरेज एंगुलर एक्सीलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी होगा या एक स्केलर क्वांटिटी होगा? देखो जरा ध्यान से, ये सब गलती कर देते हैं भैया। एक बात बताइए, छोटे एंगल इसके वेक्टर होते हैं, लेकिन एंगुलर वेलोसिटी तो हमेशा ही वेक्टर होती है ना, इंस्टेंटेनियस। और average angular acceleration is difference of instantaneous angular velocity, difference of instantaneous angular velocity. Average acceleration is difference of omega final minus omega initial. तो ओमेगा फाइनल तो इंस्टेंटेनियस है ना भाई, ओमेगा इनिशियल तो इंस्टेंटेनियस है ना भाई। समझ में आ रही है बात? ठीक बच्चों, तो इस बात का ध्यान रखिए। Change in instantaneous angular velocity अगर मैं बोलूंगा तो वेक्टर होगा, तो average acceleration is a vector quantity. ठीक, अब एक इंटरेस्टिंग बात सुनिएगा। Since in circular motion D theta, omega and alpha all lie along the same line, along the same line, therefore this motion is analogous to 1D motion. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, in which dr, v and acceleration all lie along the same line, same line. आई बात समझ में? हाँ, क्या ये लाइन लिख ली है आपने? चलिए अब आपको याद दिलाते हैं। यहां पर तो सारे वेक्टर कहाँ लाई करते हैं? एक्सिस पर। अगर ये पार्टिकल घूम रहा है इस साइड तो ओमेगा ऊपर की ओर होगा, डी थीटा का डायरेक्शन भी ऊपर की ओर होगा। अब मैं आपको कुछ याद दिलाता हूं, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिएगा अगर आपने 1D पढ़ा है तो। एक पार्टिकल की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन अगर सेम डायरेक्शन में है तो बताइए इसकी स्पीड बढ़ेगी या कम होगी? बताइए। बढ़ेगी, शाबाश, वेलोसिटी बढ़ेगी, कंफर्म है? अच्छा, और थोड़ा याद दिमाग पे जोर डालो। अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन अपोजिट है बच्चों तो वेलोसिटी घटेगी, याद आ गई बात? घटेगी ना, डिक्रीज होगी ना, पक्का कंफर्म? अच्छा, अब जरा ध्यान से सुनना, a dv by dt में बिल्कुल वैसी रिलेशनशिप होती है जैसे कि alpha d omega by dt में होती है, होती है कि नहीं? कंफर्म। इसका मतलब यहां से हम कंक्लूड कर सकते हैं कि यहां से यहां तक की अगर मैं बात करूं, इस जगह की बात करूं तो a बराबर dv by dt में रिलेशनशिप बिल्कुल वैसी होती है जैसी अल्फा बराबर d omega by dt, है ना। एक्सेलरेशन वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज है तो angular acceleration omega angular velocity का रेट ऑफ चेंज है, ठीक। अगर ऐसा है तो फिर ध्यान से सुनिएगा, मस्त बात बताने जा रहा हूं, बहुत ही शानदार। और वो ये कि if omega and alpha have same direction, तो बताइए omega in circular motion, obviously circular motion की बात चल रही तो मैं क्यों लिखूं, ओमेगा और अल्फा का डायरेक्शन सेम है, तो बताइए ओमेगा बढ़ेगा घटेगा? मेरे ख्याल से ओमेगा बढ़ेगा, और अगर ओमेगा और अल्फा का डायरेक्शन अपोजिट है then omega decrease होगा। क्लियर, समझ में आ गई बात? ठीक। अच्छा, अगर ये बात समझ में आ गई है, अगर ये बात समझ में आ गई है तो चलो तुम लोगों से पूछते हैं, अपने अपने घरों का जब पंखा ऑन करते हो, फैन ऑन करते हो, तो ऑन करने के जस्ट आफ्टर, ऑन करने के बाद, ठीक है, अपने इस समय घर में देखिए, पंखे को ऑन करके देखिए और फिर ऑफ कर दिएगा, ठंड बहुत है, ठीक है। ओमेगा का डायरेक्शन किधर है और अल्फा का डायरेक्शन किधर है, सब लोग बताइए। चलिए, ओमेगा डाउनवर्ड ही रहेगा क्योंकि पंखा उल्टा तो घूमेगा नहीं, लेकिन पंखे की स्पीड कम हो रही है, ओमेगा कम हो रहा है, that means omega downward, alpha upward. यही तो सीखा है अभी थोड़ी देर पहले, ठीक। तो ये हो गया पहला पॉइंट जो एनालॉगी से आया। एक और पॉइंट एनालॉगी से आया, पता है क्या? If a is constant, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है इन 1D, तो हम बहुत सारी 5 इक्वेशन यूज करते हैं, 1 2 3 4 5, टक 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 टक। कौन कौन सी? V बराबर u plus at, v square बराबर u square plus 2as, s बराबर ut plus half at square. बाकी जो है वो यही वेरिएबल यूज होंगे जो इन तीन में यूज हुए हैं, ठीक है, वो आप जानते हैं। In circular motion with constant alpha, with constant alpha, वो कांस्टेंट क्या था? ए। यहाँ पर कांस्टेंट क्या है? अल्फा। कौन कौन से? पहला v की जगह आ जाता है ओमेगा फाइनल, u की जगह omega initial plus alpha t। दूसरा ओमेगा फाइनल का स्क्वायर बराबर ओमेगा इनिशियल का स्क्वायर प्लस 2 अल्फा s की जगह क्या आएगा? थीटा। तीसरा s की जगह थीटा, u की जगह omega initial t plus half alpha t square. और डायरेक्शन तो मैंने देखना बता ही दिया, प्लस और माइनस वाली बात बताइए ना बच्चों, खत्म हो गई चीज, ठीक है। तो Circular Motion में आप कांस्टेंट अल्फा पे ये सारी चीजें यूज कर सकते हैं, एक बात। दूसरी बात, एक और बात जान लीजिए, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, और वो ये ध्यान से सुनिएगा। वो बात ये है कि कई बार हम गलती क्या करते हैं, अल्फा को एक्सेलेरेशन मान लेते हैं। अल्फा एक्सेलेरेशन नहीं है। चलो यूनिट देखते हैं, एसआई यूनिट ऑफ ओमेगा बताइए।
Omega, d theta by dt radian per second मैं बता देता हूँ। अल्फा बताइए, रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। चलिए एसआई यूनिट ऑफ वेलोसिटी बताइए, ये तो आपको पता ही है, मीटर पर सेकेंड होती है कि नहीं होती है। और एसआई यूनिट ऑफ एक्सेलरेशन बताइए, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बच्चों दोनों की यूनिट देखिए, क्या ये यूनिट सेम है? रेडियन पर सेकेंड है, ये मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, तो ये दोनों सेम फिजिकल क्वांटिटी नहीं है, क्योंकि कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, सर इसके बाद भी लिखा है आपने एक्सीलरेशन, एंगुलर एक्सीलरेशन, तो इसका मतलब ये भी एक नए तरीके का एक्सीलरेशन है, नहीं है। This is totally different physical quantity. समझ में आ गई बात? Acceleration is totally different from angular acceleration, कभी कंफ्यूज नहीं करना है, बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। ठीक, आगे बढ़ने जा रहे हैं हम लोग, Motion एनालिसिस करने जा रहे हैं। मतलब Motion एनालिसिस में क्या करेंगे बच्चों, जरा ध्यान से सुनिएगा। Motion एनालिसिस या circular motion kinematics, kinematics of circular motion. Circular motion की काइनेमेटिक्स देखते हैं क्या होती है, जो कि काफी कुछ देख चुके हैं, थोड़ा बहुत और देख लेते हैं। यार काइनेमेटिक्स तो देख ही चुके हैं, पता ही अब क्या देखेंगे, अब देखेंगे इस सेगमेंट में relationship between linear and angular variable, angular variable ये देखेंगे। ठीक है, relationship between linear and angular variable, मतलब ये v और ओमेगा में आपस में क्या रिलेशनशिप होती है, मतलब कि a और अल्फा में आपस में क्या रिलेशनशिप होती है, हम लोग ये देखने जा रहे हैं बच्चों। ठीक, तो थोड़ा सा टफ है, लेकिन मैं पढ़ा तो चुका हूं, समझ में आ जाए तो अच्छी बात, नहीं आए तो जो फाइनल रिलेशनशिप आएगी उसका रट्टा मार लेना। ठीक है, ध्यान से सुनो। मान लीजिए एक पार्टिकल इस सर्कल में घूम रहा है, ठीक है, इस सर्कल में घूम रहा है, घूमते घूमते वो पहुंचे भाई साहब कहीं यहां पर, ए इस पॉइंट पर पहुंच गया। इस पॉइंट पर पहुंचने के बाद बच्चों मैं दो डायरेक्शन बोल रहा हूं, एक बोल रहा हूं r cap. Sir kinematics and dynamics में क्या डिफरेंस है? प्रिंस ने बोला बेटा काइनेमेटिक्स में हम कॉज के बारे में बात नहीं करते हैं, सिर्फ इफेक्ट के बारे में बात करते हैं। कॉज क्या होता है सर? कॉज होता है फोर्स, इफेक्ट क्या होता है? एक्सीलरेशन, वेलोसिटी, एंगल, ये सब इफेक्ट कहलाते हैं। ठीक है, तो कॉज के बारे में हम बात नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। हाँ आशुतोष, पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है। और दूसरा डायरेक्शन है बच्चों वेलोसिटी का, जिसका मैं नाम दूंगा टी कैप, टेंजेंशियल डायरेक्शन, किसी भी इंस्टेंट पर। और ये दोनों डायरेक्शन जो है ना वेरिएबल हैं। जब पार्टिकल यहाँ होगा तो ये आर कैप का डायरेक्शन होगा और ये टी कैप का डायरेक्शन होगा। अगर आप यहाँ खड़े हैं तो ये आर कैप का डायरेक्शन होगा, ये टी कैप का डायरेक्शन होगा, ठीक। हाँ, काइनेमेटिक्स और डायनामिक्स में बता तो दिया बेटा, काइनेमेटिक्स जो है वो केवल केवल इफेक्ट दिखता है। अच्छा, काइनेटिक्स नहीं, काइनेटिक्स में काइनेमेटिक्स और डायनामिक्स दोनों आ जाते हैं, उसे काइनेटिक्स बोलते हैं, ठीक। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे की कहानी लिखते हैं। आर बराबर आर आर कैप, क्या ये लिख सकता हूँ? ये आर वेक्टर है, क्या इसको मैं आर आर कैप लिख सकता हूँ? तो बचपन से सुनते आ रहे हैं, मैग्नीट्यूड इंटू यूनिट वेक्टर, ऐसे तो लिखा जाता है। चलिए अब जरा इसको डेरिवेटिव लेते हैं, d r by d t बराबर d r by d t, थोड़ा सा तैयारी कर लेना भैया, अब ओलंपियाड के लेवल की चीज आने वाली है, plus r d r cap by d t, r d r cap by d t, product rule लगा दिया ना। तो वेलोसिटी की वैल्यू बच्चों क्या आएगी? V बराबर d r by d t. D r by d t की जरा वैल्यू बताइए, what is d r by d t? D r by d t is rate of change, ये इसी के अलोंग देख रहे हैं, point O के about, rate of change of mod r. हाँ, डिफरेंशिएशन ऑफ यूनिट वेक्टर, वाह आरव तुमने मेरा दिल खुश कर दिया यार। Rate of change of mod r. बताइए Circular Motion में पॉइंट ओ से डिस्टेंस चेंज होगी क्या? नहीं होगी ना, तो ये जीरो होगा बच्चों Circular Motion में, ये जीरो इन Circular Motion, ठीक, क्लियर। चलिए आगे बढ़े, प्लस अब आरओ ने बताया है, ये मैंने पढ़ाया था डिफरेंशिएशन ऑफ यूनिट वेक्टर, आज वही टाइम आ गया है। क्या है डिफरेंशिएशन ऑफ यूनिट वेक्टर, मैं फिर से याद दिलाता हूँ। ये है आर कैप की इनिशियल पोजीशन, ये है आर कैप की फाइनल पोजीशन बच्चों। ये आता था d r d of r cap, d of r cap, ये डी थीटा और ये यूनिट वेक्टर है तो उसकी लेंथ 1 होगी, तो डी आर कैप का मॉड मैंने बोला था डी थीटा के बराबर होता है और डायरेक्शन परपेंडिकुलर होता है, और किस डायरेक्शन में? टी के अलोंग। तो बस हो गया r d theta by d t किसके अलोंग? टी के अलोंग। ओके, मेरे पीछे चला गया ये, आप चलिए आगे कर देता हूँ। आदित्य कुमार कह रहे हैं टेलीग्राम चैनल, क्या करें आदित्य कुमार टेलीग्राम चैनल का भी?
अरे अब तो नहीं है बिहाइंड, अब तो ठीक कर दिया भैया। आदित्य कुमार यार ये टेलीग्राम चैनल के पीछे पड़ा है यार, क्या टेलीग्राम चैनल का करें क्या बे, कहना क्या चाहते हो, पूरी बात बोलो। चलो हम आगे बढ़ते हैं भाई, ये कह नहीं पा रहे कुछ। तो मैंने क्या समझाया मैं रिपीट कर देता हूं बेटा। मैंने समझाया ये है आर कैप, ठीक, ये है आर कैप की फाइनल लोकेशन, ऐसे घूम रहा है वेक्टर, ठीक, ये है आर कैप, ये है आर कैप की फाइनल पोजीशन। तो ये डिफरेंस आएगा डी आर कैप, ठीक, डी आर कैप अगर डिफरेंस है, अगर डी आर कैप डिफरेंस है, फिर से बता तो रहे हैं भाई, सुनो तो सही, बता तो रहा हूं, वैसे पहले भी पढ़ाया था, अभी थोड़ी देर पहले फिर पढ़ाया है और फिर से पढ़ा रहा हूं। ये आर ऐसे घूम रहा ना, R cap R cap R cap R cap R cap R cap R cap, ऐसे घूम रहा है ना बच्चा, ठीक। तो मान लेते हैं किसी इंस्टेंट पर ये आर कैप है, फिर उसके बाद थोड़ा सा घूम गया, ये आर कैप आ गया। अच्छा, तो ये वाला डी आर कहलाएगा ना, देखो कैसे, R final minus R initial, ऐसे तो करते हैं डिफरेंस, या ऐसे कर सकते हो गुरुजी, R initial plus D R vector बराबर आर फाइनल वेक्टर, ऐसे तो किया था। तो ये इनिशियल है पोजीशन आर कैप की, ये फाइनल पोजीशन है। अभी समझ में आया? ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो डी आर कैप का मैग्नीट्यूड क्या, डी आर कैप का मैग्नीट्यूड क्या होगा, R upon radius, upon radius बराबर एंगल होता है, बराबर डी थीटा। क्लियर? अच्छा, डायरेक्शन देखो बच्चों, जैसे जैसे ये टेंडिंग टुवर्ड जीरो होगा, क्या मैं कह सकता हूँ डी आर कैप 90 डिग्री पर होगा, और उस डायरेक्शन 90 डिग्री पर दो डायरेक्शन हो सकते हैं। कौन सा डायरेक्शन? जिस तरफ आर फाइनल घूम रहा है उस तरफ। तो यहां पर आ जाओ, अगर पार्टिकल बच्चों यूं घूम रहा है और ये आर कैप है, तो क्या मैं कह सकता हूं this is the direction of D R cap which is t cap. क्या यहां तक समझ में आ गया बच्चों? क्लियर है? ठीक, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो यहां से वेलोसिटी की वैल्यू आ गई, v बराबर r d theta by d t को अभी हमने क्या बोला था, omega t cap, t cap. ठीक, अब एक इंटरेस्टिंग बात सुनना, बहुत मज़ा आने वाला है आपको, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। और वो ये, ध्यान दीजिएगा ज़रा, वो ये कि यार ये है टी कैप, ठीक, ये है आर कैप, ये है आर कैप, और बताइए तो थीटा कैप का डायरेक्शन क्या है? थोड़ा दिमाग लगाइए, मैंने आज ही बताया है। डी थीटा का डायरेक्शन बताइए, डी थीटा कैप का डायरेक्शन क्या कहते हो, बाहर की ओर है कि नहीं है? बाहर की ओर ऐसे घूम रहा है ना, राइट हैंड फिंगर्स को घुमाइए बाहर की ओर, तो ये डायरेक्शन आ गया बाहर की ओर। ये यहीं बना देता हूँ, इस जगह डॉट बना देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान से सुनना, ये है, ये वाला डायरेक्शन है बाहर की ओर डी थीटा का, ठीक, ये है आर कैप का, ये है टी कैप का। अब टी कैप के अलोंग यूनिट वेक्टर लाना है with the help of d theta vector and r cap. D theta cap कर दीजिए, ठीक। चलिए इनकी मदद से कैसे लाऊं मैं, थोड़ा दिमाग लगाइए। मैं कहा क्रॉस प्रोडक्ट, अरे हाँ क्रॉस प्रोडक्ट से ये काम हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कि कैसे, कि देखो ध्यान से जरा, मैं समझा रहा हूँ आप सभी को बच्चों, ध्यान देना जरा। ये ऐसे घूम रहा है ऐसे, ये है आर, ये क्या है बच्चों, ये टी है, ठीक है, और ये एंगल है। देखो ऐसे अगर घूमेगा तो ये एंगल आ गया कि नहीं आया, तो ये एंगल है, ये आर है वाइट, ब्लैक है टी, और ये है एंगल, ठीक। तो मैं अगर ऐसे से यूं घुमाऊं अपनी उंगलियों को, क्रॉस प्रोडक्ट याद करो, ऐसे घुमाऊं तो ब्लैक की तरफ आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? देख लीजिए, फिर से बताता हूँ। ये है डी थीटा का डायरेक्शन, ये है आर का डायरेक्शन, ये है आर का डायरेक्शन, ये है डी थीटा का डायरेक्शन, क्लियर। ये है आर का डायरेक्शन, डी थीटा, और ये टेंजेंट। तो यहाँ से ऐसे घुमाऊं उंगलियों को तो इधर डी टेंजेंशियल डायरेक्शन आ रहा है। तो मैं क्या कह सकता हूँ कि d theta cross r cap cross r vector ये पैरेलल है टी कैप के, यही तो बताया मैंने, चेक कर लीजिए। D theta cross r cap ये पैरेलल है टी कैप के, d theta cross r cap ये पैरेलल है टी कैप के, ये है आर कैप बाहर की ओर, ये है टी कैप, ये यूं घूम रहा है तो ये है डी थीटा, ठीक। तो अब मैं कह रहा हूँ d theta cross r cap, d theta cross r cap क्या टी कैप के अलॉन्ग आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक। तो मैं टी कैप को रिप्लेस करना चाहता हूँ, ठीक। और कमाल की बात देखो, ओमेगा खुद अपने आप में, ओमेगा खुद अपने आप में क्या है बोलो, D theta by d t है ना, और डी थीटा क्रॉस are से टी कैप का डायरेक्शन भी आ जाएगा, है ना, तो मैग्नीट्यूड भी वही रहेगा क्योंकि बीच का एंगल बोलो 90 डिग्री। तो मैं क्या इसको यूं लिख सकता हूं, v बराबर d theta by d t vector cross r, और टी कैप हटा दूं। देखो जरा चेक करो, क्या मैग्नीट्यूड इसका और मैग्नीट्यूड इसका सेम है? क्या इसका डायरेक्शन इसका डायरेक्शन सेम है? चेक कर लीजिए तसल्ली से। ढेर सारा आशीर्वाद अखिलेश, ढेर सारा आशीर्वाद बेटा, अच्छा करना जाकर के टेस्ट मेरा, ऑल the best, ठीक है। चलिए, तो v बराबर d theta by d t cross r, और यही इक्वेशन वहां पर लिखी थी मैंने, जो अब मैं आज के बाद हमेशा यूज करूंगा, v बराबर ओमेगा क्रॉस r। देख लीजिए एक बार वापस से, थोड़ा सा टाइम दे रहा हूं, मैं चाहता हूं आप सभी लोग इसको एक बार पूरा देख लें, ठीक, देख लीजिए फटाफट। क्या बच्चों समझ में आ गया? तो v कौन सा वेरिएबल है? लीनियर वेरिएबल, v है लीनियर, ठीक, और ओमेगा है एंगुलर। ओमेगा क्या है? एंगुलर। V क्या है? लीनियर, ठीक, समझ में आ गई बात। और ये आगे रिलेशनशिप, सेकंड लास्ट लाइन, ये वाली बच्चा देखो फिर से बताता हूँ, टी कैप का डायरेक्शन वही है जो डी थीटा क्रॉस are का डायरेक्शन है, यहाँ तक समझ में आ गई बात, ठीक है। अच्छा, डी थीटा और आर के बीच का एंगल बोलो, फिर से रिपीट कर देता हूँ जो मैंने बताया था, ये टी कैप, ये आर कैप, ये डी थीटा, ये डी थीटा, ऐसे घूम रहा है ना यूं, तो बीच का एंगल बोलो डी थीटा और आर के बीच का एंगल 90 है। जरा इस क्रॉस प्रोडक्ट खोलो, क्या लिखोगे? D theta by d t into r into sine 90 into direction, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो टी कैप लिखोगे। साइन 90 की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों? 1। क्लियर, समझ में आ गई बात? तो मैंने d r d theta by d t, t cap को क्या लिखा है? D theta by d t cross r, बस हो गया खत्म।
ठीक, डिफरेंशिएशन ऑफ यूनिट वेक्टर की मेरी क्लास देख लेना काइनेमेटिक्स 2D में, 2D की लास्ट क्लास है या सेकेंड लास्ट क्लास है, एक बार वो जरूर से देख लेना, तो तुमको ये वाला टॉपिक बेहतर समझ में आ जाएगा। अच्छा, अब फाइनली मान लीजिए आपको समझ में नहीं आया है, मान लीजिए आपको समझ में नहीं आया है, तो फिलहाल ये फॉर्मूला याद करना है इसको अभी तो, और फिर इसको थोड़े दिनों बाद मैं फिर से आपको बता दूंगा, ये फॉर्मूला आपको याद रखना, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब हम देखने जा रहे हैं acceleration of particle, acceleration of particle during circular motion, during circular motion. Vector, honestly vector बेटा मैंने पढ़ा दिया है, आप वेक्टर के मेरे नोट्स देख लीजिए, है ना भाई, वेक्टर के नोट्स देख लीजिए आप, और वेक्टर के नोट्स कह रहा हूँ सॉरी, वेक्टर के वीडियो लेक्चर देख लीजिए बच्चा पार्टी, वीडियो लेक्चर देख लीजिए, वेक्टर पूरा सीख लीजिए, ठीक है। वेक्टर फ्रॉम स्टार्ट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आप, मैं ऑलरेडी वेक्टर स्टार्ट से पढ़ा चुका हूँ बेटा। तो ये है पार्टिकल जो Circular Motion परफॉर्म कर रहा है बच्चों, ठीक, ये Circular Motion परफॉर्म कर रहा है v velocity से। अब फिर से शुरू करने जा रहा हूं we video lecture. गंभीर सर मैंने एसैट दिया 10th moving to 11th 304 320, तब भी एसैट में 30% स्कॉलरशिप, बट वही इससे कम मार्क्स पे टैलेंट एक्स में 80% आया, बट स्टार बैच नहीं मिला, क्या Unacademy kota centre पे मिलेगा? गंभीर बाबू आप जो है ना यहाँ पर आकर के मेरे से मिलिए और मैं आपका एक और टेस्ट लूंगा और उसके बाद डिसाइड करूंगा कि आपको स्टार में लेना है कि नहीं, ठीक। तो v फिर से शुरू करने जा रहा हूं बच्चों, ध्यान से सुनना, उसी तरीके की चीज, v बराबर v into v cap, v बराबर v into v cap आया, तो dv by D T बराबर बोलिए, dv by D T बराबर v dv by dt, dv by dt v cap plus v into dv cap by dt। ओ तेरी, तो फिर से आ गया यूनिट वेक्टर का डिफरेंशिएशन। अब क्या करें, अब क्या करें, फिर से आ गया। <laughs> कोई तरीका है, सोचिए, कोई तरीका है इससे बचने का? अच्छा चलो थोड़ी सी प्रयास करते हैं। dv by dt बराबर dv by dt का मतलब स्केलर मैग्नीट्यूड, ठीक है, इसे बोलते हैं change, rate of change of magnitude, rate of change of magnitude, rate of change of magnitude, ठीक। तो इस चीज को बोला जाता है बाबू tangential acceleration, AT V cap plus, जरा v dv cap by dt किसके बराबर होगा बता सकते हैं? तो ध्यान दीजिए जरा, अगर मान लीजिए ये रेडियस वेक्टर थीटा एंगल घूमा तो बताइए वेलोसिटी वेक्टर कितना एंगल घूमेगा। चलिए चलिए बताइए, अगर रेडियस वेक्टर थीटा एंगल घूमा तो वेलोसिटी वेक्टर कितने एंगल घूमेगा? बोलो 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 बोलो। कॉस और साइन के फॉर्म में कराना होता तो मैं वहीं से शुरू करता ना, मुझे ये सिखाना है, मुझे ये सिखाना ही है यूनिट वेक्टर का डेरिवेटिव। अगर NSEP निकालना है, INPHO निकालना है तो ये सीखना पड़ेगा बेटा। देखो एक थ्योरम पढ़िए बच्चों, अगर दो परपेंडिकुलर लाइन है तो एक लाइन जितना घूमेगी दूसरी लाइन भी उतना ही घूमेगी, ठीक होगा ना। तो ये थीटा, ये थीटा हो गया, कहानी खत्म। तो dv cap by dt की वैल्यू बताइए क्या आएगी बच्चों, दोनों का थीटा ही एंगल है, है ना। तो क्या मैं कह सकता हूँ, अभी थोड़ी देर पहले जैसे कहा था कि इसकी वैल्यू, इसका डायरेक्शन देखें यार जरा, डायरेक्शन देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जरा देखना, जरा ध्यान से सुनना, देखते हैं क्या आता है। क्या we cap और टेंजेंशियल डायरेक्शन सेम है? चलो ये we cap का इनिशियल डायरेक्शन, ठीक है, ये थोड़ी देर बाद ऐसे घूम रहा है ना बच्चों, वेल ऐसे घूम रहा है ना पार्टिकल, थोड़ी देर बाद वेलोसिटी वेक्टर ऐसा हो जाएगा, हो जाएगा। नहीं बताऊंगा आज, नहीं बताऊंगा, मैं समझ गया, आज मैंने बताया तो बर्बाद हो जाओगे तुम। एक काम करो, इसको घर से समझ के आओ, ये वाले को बेहतर समझ के आओ अच्छे से, खटर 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 खटर, अब 2-3 बार, कम से कम 2-3 बार कॉपी पेन लेकर के इसको करना, ठीक है। फिर मैं नेक्स्ट क्लास में यही चीज वापस से करूंगा, तो उसमें टाइम टाइम मत करना, मैं आज नहीं बता रहा हूँ वेलोसिटी वाला, एक्सेलेरेशन वाला, लेकिन एक बार ये सीख गए बच्चों तो मज़ा आने वाला है, ये जान लीजिए, ठीक है। SCB पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कोई भी, इसी को बार बार करने की ज़रूरत है बच्चों, ठीक। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।